आप अपनी आवाज़ का उपयोग करके एक बच्चे को धीमी और ऊँची ध्वनि के बीच अंतर के बारे में सिखा सकते हैं। आप फुसफुसा कर शुरू कर सकते हैं, यह शांत है। क्या आप ऐसे ही शांत और धीमी आवाज़ में बोल सकते हैं? और बच्चा धीमी आवाज़ में बोल सकता है। तब आप ज़ोर से कह सकते हैं, मैं ज़ोर से बोल रहा हूँ। क्या आप ज़ोर से बोल सकते हैं? और बच्चा ऊँची आवाज़ में बोल सकता है। आप यूँ ही खेल खेल में धीमे और ज़ोर से बोल सकते हैं और इसी तरह धीमा और ऊँचा गा भी सकते हैं। ऐसा करने से आप बच्चे को यह समझने में मदद कर रहे हैं कि ध्वनि के अलग-अलग स्तर हो सकते हैं।